हेलो गाइस, तो आज हम डिज़ाइन करेंगे साइड डोरी वाली boat neck kurti और इसके लिए हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ दो मीटर फैब्रिक एंड इससे हम डिज़ाइन करेंगे। ये फैब्रिक मैंने कॉटन का फैब्रिक लिया है, प्रिंटेड फैब्रिक है। आप इस तरीके की लोकल मार्केट से फैब्रिक ले सकते हो। तो सबसे पहले हमें इस फैब्रिक को इस तरीके से डबल फोल्ड करना है उल्टे साइड में और फिर इसे हमें फोर फोल्ड कर लेना है। एंड इसके बाद जो तरीका है, आपको boat neck cutting स्टिचिंग का कैसा लगेगा मुझे ज़रूर कमेंट में आप बताइएगा। तो सबसे पहले हम अपनी लेंथ का मार्क करेंगे, जितनी लंबाई रखनी है उससे दो इंच ज़्यादा का निशान आपने लगा लेना है। एंड इसके बाद मैंने यहाँ पे चौवालीस इंच का निशान लगाया है। मुझे कुर्ती बयालीस इंच लंबी रेडी करनी है और फिर मैं बाकी फैब्रिक से स्लीव एंड डोरी बनाऊंगी। तो इस तरीके से हमने निशान को सीधा कर लेना होता है और बिल्कुल बेसिक तरीका है, बिगनर्स इससे बहुत ही अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। और इसके बाद हमें सात इंच कंधे के लिए निशान लगाना है। आपको कोई आपकी मेजरमेंट वगैरह पता नहीं है, फर्स्ट टाइम कटिंग कर रहे हो तो आप सात इंच कंधा और सात इंच आर्म होल से बना सकते हो। बिल्कुल परफेक्ट कुर्ती आपकी रेडी होगी, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो ये सभी के लिए अच्छा मार्किंग है, सात इंच कंधा और सात इंच आर्म होल का हमने निशान लगा लिया है। एंड इसके बाद हमें चेस्ट का मेजरमेंट जितना होगा उसकी चौथाई लेनी होती है। चौंतीस चेस्ट है, उनका चौथा भाग साढ़े आठ मैंने यहाँ पे मार्क कर लेना है। आपकी जो भी चेस्ट मेजरमेंट है उसको चार से भाग करके और वही आप लेना। और हाँ, दो इंच मार्जिन ज़रूर आप इसमें ऐड कर लेना। एंड अभी मैं बताती हूँ कि आपको हिप पॉइंट कहाँ लेना है और वेस्ट पॉइंट। तो आपको आर्म होल के नीचे सात इंच का निशान लगाना है वेस्ट पॉइंट के लिए और उससे नीचे सात इंच आपको हिप पॉइंट का निशान लगाना है। तो यहाँ पे हम अपने कमर का मेजरमेंट लेंगे। जो भी आपकी कमर की मेजरमेंट होगी उसका चौथाई लीजिएगा। आप ये सब कुर्ती में से मेजर कीजिएगा। तो कुर्ती हमारी तीस इंच की है तो मैंने उसका चौथाई साढ़े सात लिया और दो इंच मैंने मार्जिन ऐड किया। सेम इसी तरीके से हिप छत्तीस इंच है कुर्ती की और उसको चार से भाग करने के बाद नौ इंच पे निशान लगा लेना है और दो इंच हमें मार्जिन लेना है। एंड इन सभी निशानों को हम मिला लेंगे और जो भी मार्जिन हमने लिया है मार्जिन के निशान को भी मिला लेंगे यहाँ पे अच्छे तरीके से। एंड नीचे आपको दामन जो है कितना रखना है वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, ज़्यादा रखना है कम रखना है जिस तरीके से, या फिर कपड़े की चौड़ाई को भी देखकर आप दामन ले सकते हो। तो मैंने साढ़े नौ इंच का निशान लगाया है और यहाँ पे जो घेरा है वहाँ हमें एक इंच ही मार्जिन की ज़रूरत होती है, ज़्यादा नहीं। इसके बाद इसके निशान को हम मिला लेंगे अच्छे तरीके से, मार्जिन को मार्जिन से और फिटिंग को फिटिंग से मिला लेंगे इस तरीके से।
एंड गाइज अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो कंटिन्यू वीडियो को देखिएगा। लास्ट में मैं डोरी अटैच करने की एक एक स्टेप आपको बताने वाली हूँ। तो इस तरीके से हमारा ये सब निशान तो हो चुका है और यहाँ पे आर्म होल में हल्की सी गोलाई दे देनी है हमें इस तरीके से। और अभी मैं आपको बोट नेक बताती हूँ कैसे कट करनी है। देखो बोट नेक बना रहे हो तो आप तीन से ऊपर ही गला लो। तो मैंने यहाँ पे चार इंच पे निशान लगाया है, आप साढ़े चार पाँच इंच तक इसकी चौड़ाई ले सकते हो। और इसकी जो गहराई है मैंने चार इंच लिया है आगे पीछे दोनों के लिए, और फ्रंट में थोड़ा सा और गहरा कर दूंगी लगभग साढ़े चार के करीब में। तो इस तरीके से आप इक्वल भी निशान रहने दे सकते हो। चार बाई चार की बोट नेक बहुत ही परफेक्ट रेडी हो जाएगी। तो चलिए हम इन सभी निशान को कटिंग कर लेते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस हम देखते हैं कैसे हमें करना है। तो इस तरीके से मैंने कटिंग कर ली है। एंड इसके बाद फ्रंट वाले जो पीस है उस पर हम बताएंगे आर्म होल की गहराई देना। तो गाइज मैंने फ्रंट का कुर्ती का पीस आगे रख लिया है और इसमें हाफ इंच की यहाँ पे आर्म होल में गहराई दूंगी और जो बोट नेक हमने रेडी किया है उसको भी हाफ इंच गहरा कर लेते हैं फ्रंट में। तो इस तरीके से मैंने निशान लगाया हुआ है, बस अभी मुझे कटिंग कर लेनी है। और आप चाहो तो उतना ही नेक रहने दे सकते हो जितना आपने बैक में रखा है, बट आर्म होल की गहराई आपको ज़रूर देना है इस तरीके से। तो हमारी आर्म होल की कटिंग हो चुकी है। चलिए अब हम स्लीव की कटिंग देखते हैं, बाजू कैसे तैयार करना है। तो जो भी फैब्रिक बचा है उसमें से मैंने कुछ फैब्रिक डोरी के लिए अलग कर लिया है और कुछ फैब्रिक को इस तरीके से फोर फोल्ड कर रखा है और फोर फोल्ड फैब्रिक है। तो पहले फटाफट से इसको सीधा कर लेते हैं, जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उनको कटिंग कर लेते हैं। एंड देखो जितनी आपको स्लीव की लंबाई रेडी रखनी है उससे दो इंच ज़्यादा आपने लेना है। तो मैं बारह इंच पे निशान लगा लेती हूँ क्योंकि मुझे दस इंच स्लीव की रेडी लेंथ रखनी है। तो ये निशान मैंने सीधा कर लिया है। इसके बाद साइड से आर्म होल के लिए ढाई इंच का निशान लगा लेते हैं। मैंने फोर फोल्ड में कपड़े की चौड़ाई नौ इंच ली है, जिसमें नीचे से दो इंच का निशान मैं लगा दूंगी मार्जिन के लिए। ऊपर बचा सात इंच, जितना हमने आर्म होल लिया है उतना ही हमें यहाँ पे स्लीव की चौड़ाई रखनी होती है। फिर हम इसको राउंड कर देंगे इस तरीके से। और मोहरी मेरी जो है पाँच इंच पे मैं रेडी रख रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग मोहरी का निशान लगाइएगा। आर्म होल बिल्कुल इसी तरीके से कट कीजिएगा आप, अगर आप मीडियम लेंथ वाले हो तो। और इसके बाद हमने मार्जिन के निशान को मार्जिन से मिला दिया है और इसकी फटाफट से हम कटिंग कर लेते हैं।
तो इस तरीके से हमारी कटिंग हो जाएगी। एंड इसमें भी हमें आर्म होल में हाफ इंच की गहराई देनी होती है फ्रंट के पीस में, जिससे हमारा यहाँ पे जो होता है स्लिट ना बने। तो इसके लिए दोनों फ्रंट के पीस को हम पकड़ेंगे और उस पर हम हाफ इंच की इस तरीके से गोलाई लगा देंगे। और नीचे वाले पीस की कटिंग मत करना गलती से भी आप। तो इस तरीके से हमने दो कपड़े को पकड़ के इसकी कटिंग कर ली है। एंड चलो देखते हैं कि किस तरीके से हम नेक वगैरह रेडी करते हैं। तो गला तैयार करने के लिए हमने अलग से फैब्रिक मेरे पास था लाइनिंग का, उसका यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से हम चौड़ा सा पीस लेंगे और गले पे रखेंगे, गले की स्टिचिंग करेंगे, इसको कट करके पलट लेंगे। जैसे मैंने और कुर्तीज़ को गला बनाने को आपको बताया है उसी तरीके से इसको बनाएंगे। और सेम हमें फ्रंट एंड बैक दोनों में लाइनिंग का इस्तेमाल करना है। जो भी फैब्रिक एक्स्ट्रा आपके पास बचे होंगे उससे आप बना सकते हो। एंड बाजू को इस तरीके से डबल फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। तो गाइज यहाँ पे मैंने डोरी के लिए पैंतालीस इंच लंबाई की तीन पट्टियां कट कर रखी है। इन सभी को जोड़कर एक साथ मैं डोरी बनाऊंगी, जिससे छोटी छोटी डोरियां और बड़ी वाली डोरी मैं निकालूंगी। और देखो फोर बाई फोर की चार चार इंच चौड़ाई लंबाई की हमने यहाँ पे फैब्रिक के टुकड़े कट कर लिए हैं डोरी और लटकन के लिए। तो चलिए देखते हैं आगे का प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने गले को रेडी कर लिया है, जैसे कुर्ती वगैरह की नेक आप रेडी करते हो। एंड इसके बाद हमें कंधों को अटैच करना है। तो मैं सारे स्टेप स्टेप बाय स्टेप आपको बता रही हूँ। तो गाइस अगर वीडियो अभी तक की आपको समझ में आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर लीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि ये ड्रेस आपको कैसी लगेगी, इसकी फाइनल लुक लास्ट में। तो इस तरीके से मैंने एक साइड का कंधा अटैच कर लिया, अब दूसरे साइड का कंधा हम अटैच कर रहे हैं। और इसके बाद मैं आपको बाजू लगाना बताऊंगी। बहुत ही आसान तरीके से मैं कोशिश कर रही हूँ आपको समझाने की। I hope कि ये सब आपको समझ में आ रहा हो। तो गाइज दोनों साइड का जब हमने कंधा अटैच कर लिया, इसके बाद देखिए कुछ इस तरीके से लुक है। और यहाँ पे हमें इस तरीके से इसको खोलना है और बिल्कुल इसके सेंटर में हमें बाजू का जो हमारा बाजू है ना उसका सेंटर रखना है। तो उसके बाद इसको हमें अटैच करना होता है। फ्रंट वाले पीस में फ्रंट साइड रखना, बैक वाले पीस में बैक साइड। देखिए इस तरीके से मैंने ना इसको सिल भी लिया हुआ है बाजू को। एंड देखो सेंटर पे कट लगाए हुए हैं जिससे कि बिल्कुल परफेक्ट ये स्टिचिंग हो जाए इस साइड। तो हम अब फटाफट से इसकी स्टिचिंग कर लेंगे। इसी तरीके से इसको सिलना होता है। तो चलिए दोनों बाजू को हम अटैच कर लेते हैं। इसके बाद मैं आपको फिटिंग बता देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमने दोनों बाजू को अटैच कर लिया है, इस तरीके से रख लिया है फैब्रिक को फैला के। और अभी ना आपने इसकी फिटिंग करनी है। देखिए सबसे पहले मैं मोहरी का निशान लगा लेती हूँ। पाँच इंच पे हमें मोहरी रेडी रखनी है, आप अपने अकॉर्डिंग निशान लगा लेना। एंड दोनों साइड यही निशान करना है। और नीचे आप यहाँ पे जो भी आपकी मेजरमेंट है उतने का निशान लगा सकते हो, या फिर जो जो दो दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन आपने लिया है उसे साइड से इस तरीके से मार्क करते चलिए और आपका इस अकॉर्डिंग भी मेजरमेंट हो जाएगा। तो देखिए बीच से हमारा सेवनटीन इंच चेस्ट रेडी हो जाएगा दो दो इंच मार्जिन साइड से हटाने के बाद। वेस्ट हमारा पंद्रह इंच रेडी हो रहा है।
और हमारा हिप जो है अठारह इंच रेडी हो रहा है यहाँ पे। तो इस अकॉर्डिंग निशान आपने लगा लेना है। अभी इन सभी निशानों को जिस तरीके से आपको सुविधा हो वैसे आप लगाना, आपको अपनी सुविधा के अनुसार से करनी। इसके बाद सभी निशानों को मिलाकर फिटिंग कर लेनी है। तो गाइज मैंने यहाँ पे फिटिंग कर ली है इसकी दोनों साइड को। और अभी मैं दामन को मोड़ना आपको बताती हूँ। तो इसके लिए देखो जो भी फैब्रिक है उसको इस तरीके से हाफ इंच पे फोल्ड करना। ऐसे अगर आपको चाक फोल्ड करने में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो मैं एक कुर्ते की लिंक नीचे डाल देती हूँ जिसमें मैंने चाक फोल्ड करना बताया हुआ है, उस वीडियो का आप चेक कर लेना एक बार। और इस तरीके से तीनों साइड की हम यहाँ पे जो होती है पट्टी फोल्ड कर लेंगे। एंड इसको जब हम स्टिच कर लेंगे इसके बाद हमें यहाँ पे जो ऊपर है डोरी लगानी है। तो चलिए डोरी के लिए हम किस तरीके से डोरी तैयार करते हैं वो सब आपको मैं बताती हूँ। कंटिन्यू इस प्रोसेस को ज़रूर देखिएगा। देखिए एक इंच चौड़ी पट्टी जो मैंने रखी थी उन सभी पट्टियों को एक साथ अटैच कर लिया है मैंने एंड लंबा सा डोरी बना लिया है। और इसको उल्टे में फोल्ड करके इस तरीके से इस पर सिलाई कर रही हूँ, जैसे ब्लाउज़ वगैरह की डोरी बनाते हो। पूरे पे टोटल सिलाई आपको कर लेनी है इसको। तो इसको पूरा हम सिल लेंगे और उसके बाद जैसे ब्लाउज़ की डोरी को पलटते हैं सुई धागे की हेल्प से इसको भी पलट कर रेडी कर लेंगे और हमारा डोरी रेडी रहेगा। एंड इसके बाद कुर्ती का जो हमारा चाक वाला साइड है वहाँ से हमें एक एक इंच का निशान लगाना है। जितनी भी आप डोरियाँ लगाना चाहते हो छोटी छोटी यहाँ पे, जहाँ तक आप यहाँ पे डोरी अटैच करना चाहते हो, तो इस तरीके से हम दोनों साइड एक एक इंच का निशान लगा लेंगे। तो मैंने चार निशान लगा लिए हैं एक एक इंच की दूरी पे, हो गया। एंड इसके बाद अभी हमने जो लंबी सी डोरी रेडी की है ना, उस डोरियों से हमें तीन तीन इंच की, देखिए कितना लंबा सा डोरी है, इस डोरी से हमें तीन तीन इंच की पट्टी कट कर लेनी है, यानी छोटी छोटी डोरी कट कर लेनी है इसमें से। तो इस सबसे छोटी वाली स्ट्रिप से हम साइड वाली डोरी बनाएंगे और साइड वाली डोरी के लिए हमें लगभग सोलह डोरी कट कर लेनी है, तीन तीन इंच लंबाई की डोरी। और उसके बाद हमें बीच सेंटर के लिए जो लटकन वाली लंबी डोरी चाहिए वो लगभग आप चालीस इंच लंबा रख लेना उस डोरी को, चालीस चालीस इंच दोनों साइड के लिए। तो चलिए फटाफट से इस डोरी को हम साइड साइड में स्टिच करते हैं। इसको हाफ में फोल्ड किया मैंने, पहला जो निशान है हमारा उस निशान के नीचे इसको डाला और इसको स्टिच कर लेंगे। दो तीन बार स्टिच करके इस सिलाई को पक्की कर लेना आप। फिर दूसरे निशान के नीचे भी इस तरीके से डोरी को हाफ में फोल्ड करना है और डालना है, स्टिच करना है। मैं आपको निकाल के इसका लुक दिखाऊंगी कि कैसा हम जब दोनों साइड में डोरी अटैच करेंगे तो लुक आ जाता है। चलिए फटाफट से मैं चारों डोरी इस साइड अटैच कर लेती हूँ। एंड गाइस समझने में कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स है आपके लिए, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगी अगर कोई भी क्वेश्चन आपका हो, कोई भी डाउट हो तो। तो देखिए इस तरीके से हमने डोरी को एक साइड तो अटैच कर लिया है, अभी दूसरे साइड भी मैं दिखाई देती हूँ अटैच करके, उसके बाद फाइनल देखते हैं कि कैसा लुक इसका लग रहा है। फिर वहाँ पर भी हमें एक एक इंच की दूरी पर हमें स्ट्रिप को हाफ में फोल्ड करना है इस तरीके से और अटैच करना है। ज्वाइंट वाला साइड बाहर होगा और खुला वाला साइड अंदर की ओर होगा।
तो ये देखिए हमने दोनों साइड डोरी को अटैच कर लिया है और ये रहा इसका फाइनल लुक, यानी कि अभी रेडी नहीं है, थोड़ा सा अभी अभी मेन वाला काम बाकी है। तो अभी हमें क्या करना है, इसको डबल स्टिचिंग करके आप परफेक्ट कर लेना। और इसके बाद हमने यहाँ पे चालीस इंच लंबी जो है डोरी ले रखी है, उसको हाफ में फोल्ड कर लिया है, बिल्कुल हाफ में। और जो ज्वाइंट वाला साइड है ना उसको इस तरीके से चाक के नीचे डालना है, बिल्कुल सेंटर में डालना है आपने। एंड सेंटर में डाल के इसको चाक के ऊपर से दो तीन बार स्टिचिंग कर लेनी है अच्छे तरीके से, जिससे ये बिल्कुल सही से यहाँ पे यहाँ पे फिक्स हो जाए। तो चलिए मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ। थोड़ा सा घुमा घुमा के स्टिचिंग कर रही हूँ मैं, दो बार दो तीन बार तो कर ही लेनी है आपको। एंड और सारी ड्रैपिंग स्कर्ट की अगर आप वीडियो देखना चाहते हो, मेरे चैनल पर ड्रैपिंग स्कर्ट की बहुत सारी वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो एक बार डिस्क्रिप्शन को विजिट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो। तो यहाँ पे जो डोरी मैंने लंबी वाली जो चालीस इंच की डोरी ली थी, सेंटर में लगाई थी बीस बीस इंच की दो डोरियाँ करके, तो इसको ना क्रिस क्रॉस करते हुए गुजारना है, जिससे लुक बहुत ही अच्छा रेडी होता है। तो चलिए दोनों डोरी को मैं इस तरीके से क्रिस क्रॉस करके गुजार रही हूँ। इनके जब एंड्स होंगे ना, जब आपको पूरा गुजार लेना है इस तरीके से, एंड इसके बाद जो इसका एंड होगा वहाँ पर आपने लटकन अटैच करनी है। आप फ्लावर लटकन अटैच कर सकते हो, सर्कल लटकन, लेस वाली लटकन, जो भी लटकन आप अटैच करना चाहो आप इसके अंदर अटैच कर सकते हो। और जितना लंबा तक क्रिस क्रॉस आप रेडी रखना चाहो उतनी पट्टियां ऐड कर सकते हो। इन दोनों डोरीज में मैंने इस तरीके से अटैच कर ली है दो दो लटकन, आप अपने हिसाब से लटकन ऐड कर लीजिएगा। एंड फाइनल लुक कुछ इस तरीके से है। फाइनल लुक कैसा लग रहा है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और हाँ गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लीजिए अगर यहाँ तक आप वीडियो में मेरे साथ बने हुए हैं। ट्रेंडिंग ड्रैपिंग स्कर्ट की कटिंग एंड स्टिचिंग सीखने के लिए मेरे चैनल को विजिट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ, तब तक जुड़े रहिए मुझसे और सीखिए कुछ नया।